असलाम लेकुम फ्रेंड कैसे हैं आप सब वेलकम टू माई चैनल आज हम आपको रिबन से बो बनाने का तरीका सिखाएंगे जिसके लिए हमें रिबन की जुरुरत पड़ेगी तो चलिए आए शुरू करते हैं यह देखे हमने रिबन लिया 20 इंश हमने रिबन की कटिंग की 20 इंश पर यह देखें इसे अब हमने अपनी दोंगलियों पे रखा तीन इंश पीछे करके यूँ करके अब हमने तीन दो अंगलियों पर रखके इसे चमक वाला साइड हमारा उपर आना चाहिए और जो बिना चमक के है उसे नीचे करना है ऐसे करके इधर से भी हमने इसी तरह मोड के चमक वाला साइड उपर करना है और बिना चमक वाला साइड नीचे करना है फिर हम दुबारा से अंगली पे लपेटेंगे लेकिन चमक वाला साइड उपर और बिना चमक वाला साइड नीचे यह करके रिबन चोड़ा लें या बतला ने आपकी मर्जी लेकिन हम इसे चोड़ा ही ले रहे हैं और यह पीछे का जो रिबन का बकाया हिसा बच गया है इसे अब हमने उस अंगली के नीचे करके यूँ दबा देना है जहां से हमने लिया था तीन इंच का gap यूँ करके हमने पीछे से इसे ले आना है और यहाँ पर भी हमने इसका चमक वाला side ही उपर रखना है बो के दर्मियान में जो गिरा लगेगी वो भी चमक वाले side की ही होनी चाहिए बिल्कुल ऐसे करके अगर यह fold हो जाए तो इसे सीधा भी कर लें हमने इसका इस एरिये को ठीक किया यूँ करके और इसे जोर से यूँ खेंच लिया अच्छे से tight कर लिया यह देखें यह हमने tight कर लिया और चेक करें कि बो की चारों पतियां सही एक जैसी है इसे हमने आइस्ता आइस्ता करके अपनी अंगलियों में इसे निकाल लिया यह उसाय टाइट भी किया ताकि यह खुलने न पाए यह गिरा बहुत मजबूती से लगती है फिर हमने इसे अपनी अंगलियों से निकाल लिया निकालने के बाद यह देखें इसे हमने अपने अंगलियों से निकाल के इसकी सारे सैडों को चेक करें और वही गिरा को चेक करें कि वो गिरा टाइट लगी है या नहीं हाँ जी अभी देखें हमने इसकी दोनों पतियों को बराबर रखे कैंची से इसका नोकिला हिसा बनाया ताके नोकिले हिसे की वज़ज़ से इसके ये धागे निकलना खतम हो जाए वो के डबल नोकिले हिसे भी होते हैं लेकिन हम इसके सिंगल नोकिले हिसे बना रहे हैं यूँ करके हमने बराबर से इसको काट लिया ये देखे यह बहुत ही आसान और दो मिनिट में त्यार होने वाली बू है हमारी आज की वीडियो कम्प्लीट हुई अगली वीडियो हमें हम फिर हाजिर होंगे तब तक के लिए अलाहाफेज